प्यारे बच्चों नमस्ते, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे प्यारे बच्चों। तो दोस्तों इस वीडियो में आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूं जो आप लोगों ने जो है pm yasasvi Scholarship का जो फॉर्म है ये अप्लाई किया था, तो इसमें class9th का जो Syllabus है ये क्या रहने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग इसकी बात करेंगे। देखिए किसी भी क्लास के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए आप लोगों को Syllabus जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Syllabus जब तक पता नहीं होगा तब तक आप एग्जाम में कुछ भी नहीं कर पाइएगा, ठीक है। तो आज हम लोग इस वीडियो में बेसिकली बात करेंगे आप लोग का Syllabus क्या होने वाला है, ठीक है। और आज हम लोग देखेंगे कि मैंने आप लोग का पीवाईक्यू देखा है दोस्तों, ठीक है, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इसको मैंने थोड़ा बहुत देखा और एनालिसिस किया कि हाँ सर कौन कौन से Chapter इंपॉर्टेंट है, है ना। इसको आज हम लोग इस वीडियो में बताने वाले हैं कि देखिए आप लोग का कौन कौन से Chapter बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि जो जो विद्यार्थी आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट Chapter को भी बताया जाएगा कि कहाँ से कौन से टॉपिक से क्या क्या क्वेश्चंस पूछा जाएगा डियर स्टूडेंट्स, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर आप लोग को एनसीईआरटी क्लास 8 का एनसीईआरटी ही पढ़ना है। तो इसमें देखिए Chapter नंबर 1 और यहाँ पर इंपॉर्टेंट Chapter भी बताएंगे, टेंशन नहीं लेना है। देखिए पहला अध्याय आपको पढ़ना है, क्या है कि फसल उत्पादन एवं प्रबंधन, यहाँ से भी रहेगा क्वेश्चन, सभी बताएंगे। उसके बाद सूक्ष्म, उसके बाद क्या है, सूक्ष्मजीव मित्र और शत्रु, ये भी पढ़ना है। संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक, इस Chapter से भी पढ़ना है। धातु धातु इंपॉर्टेंट है, अभी आपको बताते हैं थोड़ी देर में इंपॉर्टेंट कौन सा होगा। उसके बाद कोयला और पेट्रोलियम ये पढ़ना है, दहन और ज्वाला पढ़ना है, पौधों और जंतु का संरक्षण, ठीक है, पौधों और जंतु का संरक्षण। अब चलिए हम थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट भी चर्चा कर लेते हैं एक साथ, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ध्यान से आप लोग सुनिएगा कि ये जो आप लोगों का पहला जो Chapter दिखाई दे रहा है कि फसल उत्पादन एवं प्रबंधन, ये जो Chapter है ना, इस Chapter से आप लोगों का यहाँ पर एक क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जाएगा मैच के तौर पर, ठीक है, यानी कि मिलान जो होता है, ठीक है ना, मिलान से एक क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है। मिलान, यहाँ पर एक मिलान रहेगा, लेकिन एक ही क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को चार पांच ठो चीज़ें रह, दिया रहेगा और इधर में चार पांच ठो चीज़ें दिया रहेगा, आपको मिलान करना होगा और एक का क्या हो रहा है, बी का क्या हो रहा है, इस प्रकार से देखना होगा। और नीचे उसी प्रकार से अकॉर्डिंग ऑप्शन भी मिल जाएगा, इसी प्रकार से आप टिक कर सकोगे। जब मैं पीवाईक्यू सॉल्व कराऊंगा, बहुत जल्दी कराऊंगा, टेंशन नहीं लेना है। तो अभी आप लोग जो है तैयारी कीजिए और मैं भी तैयारी करा रहा हूँ। चैनल पर न्यू आए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जितना भी नाइन्थ का विद्यार्थी है। और मैं बता दूँ कि आप लोग के लिए class9th के लिए हमारा जीके का क्लास चल रहा है, यहाँ पर आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। जो हमारा चैनल है, एक तो चैनल आप लोगों को देखने को मिलेगा, यह हमारा Akash TheEducation, ठीक है, आकाश द, द एजुकेशन, ठीक है। इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फटाफट जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को जो है लगातार आप जो है यहाँ पर वीडियोज मिलेंगे। ये जो चैनल है ये आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्लास बेसिकली class9th के लिए, ठीक है। तो class9th वाले स्टूडेंट्स आप लोग जाइए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों?
क्योंकि आप लोग के लिए फ़ायदा है भाई। जीके का क्वेश्चन बता रहा हूँ, उसके बाद साइंस का क्वेश्चन बहुत जल्दी मिलेगा, है ना, कैसे तैयारी करनी है उस चैनल पर भी मैं बता रहा हूँ। तो दोनों चैनल आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग बेसिकली इस चैनल पर जाइए, इस चैनल पर आप लोगों का क्लासेस में दे रहा हूँ, तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं आगे। तो देखिए समझ में आ गया कि फसल प्रबंधन, यहाँ से जो है आप लोगों का दो सवाल रहने वाला है, दो या तीन सौ सवाल जरूर रहेगा भाई, है ना। उसके बाद सूक्ष्म जीव, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, लेकिन कम मात्रा में। उसके बाद ये वाला जो Chapter है संश्लेषित रेशे एवं प्लास्टिक, इस Chapter से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट Chapter है, ठीक है, इस Chapter से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, नहीं। उसके बाद है धातु तथा धातु, ये सबसे ज़्यादा वीवीआई Chapter है बाबू, इसे नोट डाउन कर लो, है ना। धातु धातु जब मैं पढ़ाऊंगा पूरा डिटेल्ड में इस Chapter को डील करूंगा कि क्या इसमें पढ़ना होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो भी है आप लोगों का यहाँ पर पढ़ना होगा, है ना, धातु अधातु वाला Chapter में, और ये वाला Chapter इंपॉर्टेंट है, है ना, ये वाला भी इंपॉर्टेंट है और ये वाला भी इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गया। उसके बाद कोयला और पेट्रोलियम जो है, यहाँ से एक दो सवाल है, ठीक है, आप लोग के पी वाई क्यूज में भी पूछा गया इस Chapter से प्रश्न है, ठीक है ना, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दहन एवं ज्वाला तो इंपॉर्टेंट है ही। उसके बाद आप लोगों का यहाँ से और क्या है कि पौधे एवं जंतु का संरक्षण, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद कोशिका, देखिए कोशिका one of the most important chapter है, वो भी बायो का, ठीक है, बायोलॉजी का इंपॉर्टेंट Chapter, यहाँ से क्वेश्चन रहेगा। जीवों में जनन, यहाँ से आप लोग का एक सवाल पूछेगा किस प्रकार से किस्त में किस विधि द्वारा जनन होता है, ठीक है, मुकुलन ऑप्शन रहेगा, है ना, और भी बहुत सारा ऑप्शन रहेंगे, उसके अकॉर्डिंग टिक करना होगा, ठीक है ना, बस समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए आगे, आगे आप लोग का Chapter है किशोर अवस्था की ओर, ठीक है, किशोर अवस्था की ओर से आप लोग का प्रश्न जरूर से जरूर रहने वाला है। उसके बाद बल एवं दाब, ठीक है, बल एवं दाब से आप लोग का न्यूमेरिकल यानी कि अंकित प्रश्न बनेगा, ठीक है, अंकित प्रश्न इसे आपको सॉल्व करना है, मैं भी आपको सॉल्व करके भी बताऊंगा, और आप लोग का जब पी वाई क्यू सॉल्व कराऊंगा तो वहाँ पर फिर से और एक बार एनालिटिक एनालिसिस बता देंगे, ठीक है। उसके बाद घर्षण, ये जो घर्षण एवं ध्वनि वाला जो Chapter देख रहे हैं, ये दो Chapter बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिजिक्स के लिए, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन एकदम पी वाई क्यू में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ से आप लोगों का क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछेगा, ठीक है, यहाँ से जरूर से जरूर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव, जी हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद प्रकाश, यहाँ से प्रकाश वाला Chapter इंपॉर्टेंट है, है ना। उसके बाद तारे और सौर परिवार, यहाँ से ज़्यादा नहीं, एक से दो सवाल तीन सवाल पूछा जा सकता है, है ना। उसके बाद वायु एवं प्रदूषण, यहाँ से आप लोगों का सवाल रहा है, ठीक है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आप लोग अप्लाई भी करनी है। यहाँ से आप लोग का एक वो मैच रहेगा, मिलान रहेगा, यहाँ से हो सके यहाँ से भी एक मिलान रह सकता है, दो गो मिलान आप लोग का 2022 में था, हो सके कि 2023 में भी दो गो मिलान दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, आप लोग को सॉल्व करना है। तो ये था Syllabus, इसका कंप्लीट जो PDF दिख रहा है, इसका PDF आप लोग को जो है हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, ठीक है।
ठीक है ना, टेलीग्राम चैनल पर आप लोग को इसका PDF हम दे देंगे। इसके लिए आपको बेफिक्र रहना है और आप लोग तैयारी कीजिए। और अभी तक अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हमारे और एक चैनल जो कि हमारा चैनल का नाम है एम आर Akash the education, तो इस चैनल को जल्दी से जाइए और अभी सब्सक्राइब कर दीजिए तुरंत बाबू, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को class9th के लिए वीडियोज आ रहा है, तो जल्दी से देखिए और पढ़ाई को जो है जोर दीजिए और यहाँ से ध्वनि और घर्षण वाला जरूर करिएगा, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द फिर से और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों thank you, जय हिंद।